हेलो इस वीडियो में हम इंसल्ट टैप के इलुस्टेशन ग्रूप के बारे में जानेंगे तो इसमें हमारी यहां पे तीन क्मांडे हैं पहली है शेप्स क्मांड सेकिंड है स्मार्ट आट क्मांड और थार्ड है चार्ड क्मांड तो यहां पे हमारी जो पहली कमांड है शेप्स कमांड शेप्स के बारे में हमने पिछली वीडियो में डिटेल में बताया अगर आप शेप्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो उपर आई बटन पर क्लिक करें तो इसके बाद हम आगे स्मार्ट आर्ट के बारे में जानेंगे तो स्मार्ट आर्ट पे यहां पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यह हमारे पास इसके स्मार्ट आर्ट अलग लग इसमें लिस्ट आ जाएगी जैसे यह लिस्ट का है तो यहां पे लिस्ट पे क्लिक किया तो यह लिस्ट के यहां पे option कुर जाएंगे आगे process के है यह process के है आगे cycle के है तो जो भी यहां पे हम option लेंगे वो option यहां पे आ जाएंगे जैसे relations पे क्लिक करेंगे तो यह आ जाएगा matrix पे यह आ जाएगा यह picture पे यह आ जाएगा तो जो भी हम यहां पे चाहिए वो यहां पे आ जाएगा तो जैसे यहां पे हमने process यह select किया process का यहां पे हम क्या करेंगे यह option लेंगे तो इस option पे click किया click करने के बाद ok पे click किया ok पे click करने के बाद यहां पर कुछ लिखेंगे जैसे यहां पर हमने लिखा input और आगे लिखा यहां पर CPU और यहां पर लिखा third पर output यह यह हमने यहां पर लिख दिया लिखने के बाद यह हमारे पास यहां पर आ जाएगा जैसे text pane पर pen पर यह क्या है अगर हम यहां पर कुछ चेंज करना जाते हैं जैसे यह text pane यहां पर खुल जाएगा input की जगा जैसे हमने यहां पर लिखा input unit unit तो input unit यहां पर बन के आ जाएगा तो जो भी हम यहां पर change करना चाते हैं add करना चाते हैं तो हम text pen के जरिए यहां पर तो हम यहां पे अगर unit यह हटाना है तो यहां से हटा देंगे और यहां पे बंद किया तो text pen पे हम कुछ भी यहां पे add कर सकते हैं जो भी हमने यहां पे text add किया हुआ है इसके बाद अगर यह right to left करना है जैसे यह देखो right to left यह output यहां पे आ गया है CPU यहां पे आ गया input यहां पूट तो इस प्रकार यह हम यहां पे राइट टू लेप्ट यह लेप्ट टू राइट जो भी करना है यहां सी कर सकते हैं जैसे इसको यहां पे यह हमार करसर है इन्पूट पे इसको मूब डाउन किया देखो CPU यहां पर आ गया है यह move down यहां पर हो रहा है input यहां पर गया इसको फिर move down किया यह देखो input यहां पर चला गया अब input यहां पर first position पर लाना है यहां पर CPU की जगा लाना है तो move up करना है यह देखो input second position पर आ गया इसके बाद Input यह first position पे यहां पे आ गया तो आप यह Input CPU All-Put यह बन गया यह बनने के बाद यहां पे अलग लग यहां पे Layout आई इसके यह Layout अगर first में इसमें रखना है तो इसमें कलिक करेंगे ऍस Layout में आ जाएगा अगर और layout चाहिए तो इसमें रखना है तो इसमें आ जाएगा या और भी यहाँ से option है जो भी layout हमें चाहिए उस layout में यह बनके आ जाएगा जैसे यह दिखो इसमें चाहिए तो इसमें बनके आ जाएगा तो इहाँ से जो भी हमें layout चाहिए उस layout में यह बनके आ जाएगा यह दिखो जिसके उपर यह पॉइंटर जा रहा है उस साथ ही बनके आ रहा है तो हम यहां से कोई भी लियोट यहां पे चूज कर सकते हैं जैसे यहां पे हमने फस्ट वाले यह चूज किया तो इस लियोट में यह बन किया जाएगा तो इसके बाद अगर कलर चेंज करना है यह कलर चेंज करना है तो हम यहां से कलर भी चेंज कर सकते हैं यह दिखो अलग लग यहां पर color है जो भी चाहिए उस color पर हमने click करना है उस color में यह change हो जाएगा तो suppose करो हमने इसको इस color में लिया तो इस color में आ जाएगा तो जो भी हमने यह change करना है color उस color में change हो जाएगा इसके वाद है smart art style यह style दिये हुआ है कि style में चाहिए तो जिसके ओपर यहां पर click किया यह देखो इसमें change हो रहा है अगले में click किया यह अगले में change हो गया इससे अगले चाहिए तो यह अगले change हो गया तो जो भी यहां पर हम style चाहिए smart art के उस style में यह change होता जाएगा यह देखो जैसे मुझ तो इस प्रकार हम इसको अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं तो ये हमारा स्मार्ट आर्ट का हो गया स्मार्ट आर्ट के बाद हम अगली कमाड चार्ड के बारे में जानेंगे तो इसके लिए हम क्या करेंगे यहां पे न्यू स्लाइड पे जाएंगे blank slide پہ जाएंगे, यह blank slide यहाँ पे आजाएगे इसके बाद chart के उपर यहाँ पे click करेंगे click करने गाद यह अलग लग यहाँ पे आजाएंगे जिसे यह column का है, line का है, pie का है, bar का है, area का है तो यहां से बहुत से यहाँ पे option दिये गये है जो भी चार्ट यहां पर हमें चाहिए उसके उपर हम क्लिक करेंगे जैसे यहां पर कॉलम यहां पर क्लिक किया क्लिक करने के बाद यहां पर इसको ओकी किया ओकी करने के बाद यह जो है यह एक्सल यहां पर शीट ओपन होगी इसमें क्या है यह जो यहां पर value ऐटमेटिक ही यहां पर आ जाएगी तो यह जो value भरी होई है उस रíaप से यहां पर यह column chart यह आपर बना हुआ है तो अगर हम यहां पर कोई भी value change करेंगे यह chart भी यहां पर change हो जाएगा जैसे यह दिखो category first यह category first है यह आगे category second यह category 2nd का है यह जो value वर्य हुई है उस इसाफ से यह बना हुआ है जैसे category 3rd यह category 3rd है यह category 4 है तो यह जो है category यहां पे बनाई गई है तो इसको अगर हम यहां पे value जैसे suppose करो यहां पे हमने value change की जैसे category 1 यह series 1 यहां पे क्या है यह value हमने यहां पे रखी 6 यह 6 रखी यह 2nd में यहां पे भरा हमने यह देखो 6 रखी तो यह जो है category 1 में यह 6 चला गया यह जो हमने series 1 यहां पे रखा 6 यह category 1 यह 6 रखा यहां पे तो यह 6 चला गया अब यह 2nd के लिए जो भी हम यह series 2nd यहां पे जो value भरेंगे जैसे हमने यहां पे value भरी 4 तो यह 4 तक यहां पे चला जाएगा यहां तक जाएगा यह यह देखो यहां पे हमने वरा 4 तो 4 करने के बाद यह देखो यह 4 यहां तक यह चला जाएगा यहां पे जैसे मैंने यहां पे 2 लिखा हुआ है series 3 पे यहां पर 3 लिखा मैंने तो यह जो है यह यहां तक चला जाएगा तो यह देखो यहां पर मैंने 3 लिखा तो 3 लिखने के बाद यह देखो यह जो है 3 यहां तक चला जाएगा तो जैसे जैसे हम यहां पर value change करेंगे यह हमारा column chart यहां पर change होता जाएगा अब category second में यह category second है इसमें change करना है कुछ तो यहां पर value change करेंगे जैसे यहां पर value हमने रखी one तो one रखने के बाद यह देखो यह one पर आ जाएगा यह इसके बाद यहां पर आगे रखा three तो यहां पर हमारे यह जो है four point four है यह तो यह four point four है अगर इसको three करेंगे तो यह यहां तक आ जाएगा यह देखो यहां पर three लिखा लिखने के बाद यह देखो यह three तक यहां पर आ जाएगा तो इस हिसाब से हम यहां पर जो value वरेंगे उस हिसाब से यह हमारा column chart बन के आ जाएगा तो इस प्रकार हम यह chart यहां पर बना सकते हैं औ और यहां पर value वरेंगे तो यह value बैसे यह change होता जाएगा इसके बाद add chart element अगर यहां पर change करना है जैसे primary horizontal तो यह horizontal आगे या click layout इसके चाहिए यह देखो यहां पर जिसके ओपर click करेंगे उस परकार यह बन के आ जाएगा इसके बाद change color अगर इसका color change करना है तो हम यह color change कर सकते हैं इस देखो color change हो रहा है जो भी color चाहिए उस color के उपर हम click करेंगे उस color में ये change हो जाएगा ये देखो जैसे ये color चाहिए ये color चाहिए ये उपर वाला ये चाहिए ये चाहिए तो जो भी color हमें चाहिए उस color के उपर हम click कर देंगे जैसे suppose करो मुझे ये column ये चाहिए ये चाहिए इसके उपर क्लिक किया तो इसमें ये आ जाएगा आगे chart style ये style दे गया है ये देखो जिसके उपर हमारा point जा रहा है ये change हो रहा है तो जो भी यहाँ पर chart style चाहिए वो chart style यहाँ पर आता जाएगा जैसे ये ये चाहिए तो इसमें आ जाएगा अगर इसके बाद ये अलग लग chart है जो भी हम लेने चाहते हैं उस पर हम क्लिक करेंगे वो chart यहाँ पर change हो जाएगा edit data करना चाहते हैं तो data को edit भी कर सकते हैं ये data edit यहाँ पर जैसे 6 लिखा हुआ है 5 लिखेंगे तो ये change हो जाएगा ये जिखो 5 लिखा ये 5 तक चला गया ये तो यहाँ पर 4 है यहाँ पर अगर मैंने 1 लिखा तो category 1 ये देखो ये graph जो है ये 1 यहाँ तक आ जाएगा निचे यहाँ तक तो यहाँ पर मैंने 1 लिखा 1 लिखने के बाद ये देखो ये 1 तक आ जाएगा ये इसको 2 किया तो ये यहाँ तक आ जाएगा ये देखो एडिट हो रहा है ये ये 2 किया तो ये 2 करने के बाद ये 2 यहाँ तक आ गया तो इसको हम value को यहाँ पर change भी कर सकते हैं और जैसे ही हम यहाँ पर value change करेंगे ये भ अगर यह जो हमारा कॉलम का है इसको चेंज करना है तो हम इसको चेंज भी कर सकते हैं जैसे इसको यहां पर पाई में किया ओके किया तो यह देखो यह चाल्ट जो है इसमें पाई में आ जाएगा अगर यह इसके स्टाइल आ जाएंगे फिर जो भी स्टाइल चाहिए उसमें यह क्लिक किया इसमें आ जाएगा और चार्ट टाइप चाहिए तो और भी है यहां पर जैसे बार चाहिए या एरिया का चाहिए यह देखो एरिया पर क्लिक किया ओके किया एरिया का यहां पर चार्ट बन के आ जाएगा तो जिस भी स्टाइल में यहां पे हमें चार्ट से यह उसमें आ जाएगा चार्ट टाइप स्टाइल यहां पे बहुत से स्टाइल है तो जो भी हम यहां पे option चूज करेंगे उस option में यह चार्ट बन किया जाएगा तो यह column पे किया ओके किया ये कॉलम में आ जाएगा तो इस वीडियो में हमने इंसल्ट टैप के स्मार्ट आर्ट और चार्ट के बारे में जाना अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल धन्यवाद